हाँ तो दोस्तों देखिए आज हम एक ऐसे बुक के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसे लोग पढ़ने के बाद अपनी आखे खोल लेंगे जी हाँ बहुत important बुक है इस बुक का नाम है समभोग से समाध्य की ओर जी हाँ इस बुक में इवाओं के लिए जो इवा होते हैं उनको कैसे अपने जीवन जो आप संभोग जिस संभोग के आप बात कर रहना वो संभोग नहीं यहाँ पी उनका अर्थ कुछ दूसरा लिया गया है यहाँ एक सामयन व्यक्ति के समझ के अस्तर की बुक नहीं है लेकिन एक सामयन व्यक्ति का आदमी इस अस्तर के बुक को समझने के लिए चेश्टा कर सकता है इसके अंदर वे सारी गुन दिये गए हैं जो कि एक सामयन व्यक्ति के पास नहीं होता है कोई भी वेक्ति जो अपने आपको बिसिष्ट बराना चाहते हैं समाज से अलग कुछ करना चाहते हैं हटके तो प्लेज ये बुक आपको काफी पाइदा देगा जो दर्सनिक किसमे के आदमी है हमारे समाज में दर्सन से जुड़े बातों को अच्छा लगता है उन्हें जीवन क्या है समयंदन क्या है प्रज्या क्या है ज्यान क्या है विश्डम क्या है वे लोग प्लेज आपको ये बुक एक बार अश्टडिक कर लेनी चाहिए आईए मैं बुक को शुरुवाती तोर से दिखाता हूँ देखिए संभोग से समाधी की ओर ये ओसो जी का फोटो है ओसो जिनका वास्त्विक नाम आचारी रजजनिस था ये बुक को मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ देखिए बुद्ध के प्रवचन इस बुक में काफी दिए गए है मात्मा बुद्ध जो थे ठीक ना अब देखिए मैं यहां का पर्थम ट्रिष्ट लेकर के आपको सारा का सारा अंतिव प्रिष्ट तक दिखाऊंगा एक जलक देखिए ओसो जी का फोटो है अचारे रजनिस अब यह नहीं रहें तो यह देखिए यहां पे मैं इनका अज्याई दिखा दूँगा और प्राइस भी बता दूँँ अगर आप इसे खरिदना चाते हैं तो आपको प्राइस ज्यादा नहीं आपको प्राइस देने पड़े समभोग परमात्मा का स्रिजन उसके बाद समभोग सह सुन्यता की जलक समभोग समय सुन्यता की जलक समाधी और उसके बाद इधर आ जाते हैं हमारे युवा और योन इसमें नौ चप्टर है ठेक आप देख सकते हैं योन जीवन का उर्जा आयाम युवक चप्टर दो में क चार नंबर जन संख्यावि स्पोर्ट, पांच नंबर विद्रोह क्या है, छे चेप्टर क्या है, युवक क्यों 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 है, युवक क समाज से, दूसरों से मुक्ती, दमन से मुक्ती, न भोग, न दमन, वरन जागरन, टिक, यह देखे, तोटल 333 पेज हैं, आप इसे दो भासाओं में खरिद सकते हैं, हिंदी और इंगलिस, वैसे तो हम भारत के ज़्यादा लोग हिंदी में ही पढ़ते हैं, लेकिन अगर आप नेपाल और अधर किसी कंट्रिक हैं, बुटान, पकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, या अमेरिका, थाइलेंड, मुरासिस वगेरा, किसी भी कंपानी से हैं, किसी भी देश से हैं, तो आप अंगरेजी में इसका जो बुक है, वो ले सकते हैं, सच में बता रहा हूं, आपक एक कामुक्चित्र मिलेगी लेकिन आदमी जो है ना उसकी सोच किस प्रकार होती है सोचने की कला वो आपको पूरी तरह चेंज कर देगा देखिए यहां पर मैं आपको एक दू वड़ आपको दिखा देता हूं पहला चीज क्या क्या है संभोग से परमात्मा की स्रिजन मेरे पिर्य आत्मन प्रेम क्या है पहला ही वाग क्या बोला है प्रेम क्या है वट इज लव जीना और जानना तो आसान है लेकिन कहना बहुत कठिन है जैसे कोई मचली से पूछे कि सागर क्या है तो मचली कह सकती है कि यहां है सागर यहां रहा चारों तरफ वही लेकिन तो क्या है बताओ मत तब यह कठिन हो जाएगा यह देखिए अब दूसरा चेप्टर हम यह देखिए संभोग सह सुन्यता की जलग यह देखिए इधर कामुक चित्र दी गई है यह सुर्य मंदिर जो है कॉर्णार्क और तंजान या जो मैंद परदेश में मंदिर है खजुरा परकार से आँखों के दिव दृष्टी को चमका देंगे सबसे पहले तो मैं यह आपको यह चेप्टर पढ़ने के लिए कहूंगा यह देखिए युवा कौन है युवा कौन है पेज नमबर 213 चलिए हम आपको एक जलग दिखा देते हैं आपको ठीक ना ताकि आप जो भी वेक्ति कुछ इस दुनिया से कुछ अलग दुनिया में जाना चाहते हैं मतलब अलग दुनिया का मतलब की वेक्ति दो परकार के होते हैं जीवन जो है वेक्ति का जीवन दो परकार का होता है एक आध्यात्मिक जीवन और एक बहुतिक जगत तो बहुतिक जगत में तो लग लेकिन आज ध्यात्मिक जीवन में कि अवल कुछ परतिसत लोग ही जा पाते हैं 0.052 परसंट ही जा पाते हैं ठेक ना तो देखें युवक कौन है मेरे पिरिया आत्मन युवक के लिए कुछ भी बोलने से पहले या ठेक से समझ लेना जरूरी है कि युवक का अर्थ क्या है अपनी कभी पढ़ा ही नहीं इसकुल में कि युवक क्या होता है यूद किसे कहते हैं हम तो सिर्फ जानते हैं कि जो 18 सल से बढ़ा हो गया किसे रवस्था में पहुंच गया है उसे युवक कहते हैं लेकिन वास्तिविक इवक किसे कहते हैं, वाट इज रियल यूद, रियल यूद जो होता है, वाट कौन है, यहाँ आपकी किसी भी बिसुविद्यालाई में, कहीं भी यह तानिल आपको नहीं दी जाएगी, कहीं भी यह सिक्षा नहीं दी जाती है, जो ओसो जीना दिया है, आप इन सब महान वेक्तियों की जो अक्सर मैं बुक, आपको रिब्यों में दिखाता रहता हूँ, ऐसे ही मैं कोई भी बुक को उठा के नहीं आपके सामने फेग देता, मैं किसी भी बुक को लाता हूँ ना, बड़ी सोंच समझ के लाता हूँ, ठेक ना, यह मानव जीवन को बेर्थ में मत गवाईए, फालतु कामों में मत विताईए, कुछ भी टाइम मिलता है, आप आपने जीवन का उप्योग किजिए साद उप्योग, देखिए, युवा कोई है, यहाँ चैप्टर सबसे इंपोर्टनेंट युवाव के लिए है, उसके बाद प्रेम और विवा क्या है, आदमी ठेक ढ़ंग से जीने का कला नहीं जानता है, और विवा कर लेता है, वास्तों में यहाँ जीवन नहीं है, यह तो जानवरों का जीवन है, देखे, युवाचित्त कामन, देखे, यहाँ पर भी कामुक्ट चित्र दी गई है, और आदमी को यही बुक सिखाएगा कि कामुक्ता क्या है, वास्तों में, जो हम लोग बलते हैं, वहाँ वास्तों में है क्या, नारी को भी यह बुक जो एस्त्री है, कल्स, विशेश रूप से, वे बुक को प्लीज, पढ़ लिजेगा एक बार, किसी अगर आप बड़े में जा रहे हैं, तो यह बुक उसको दे दीजिए, और खुद भी पढ़िए, आपके जीवन जीने की कला ना बदल दीना, तो फिर बोलिएगा, यार, मेरी बातों को इतनी सांती और प्रेम से सुना, जो लेखिका बोल रही है, ठीक ना, ओसो जी के बातों को, उन्हीं ने सारा कुछ रिटन किया है, यह रहा हमारा, बुक का अंतिव, और यहाँ पर दी गई है, ओसो जो यह बुक डेली से पर, और अगर आप किसी भी चीज को, कठीना ही होती समझने में, तो यहाँ पर दिये गए सभी उनके, समझने के लिए आसान-ासान, करके दिये गए भासाओं में, ठीक, ओसो इंटरनेशनल जो है, मेडिटेशन, आपको मालूमी होगा, अगर आप ओसो की बातों को गौर करते होंगे, काफी, जो जितने भी दर्शन से जुड़े वेखती हैं, प्लीज, आपको बता रहा हूँ, यह बुक काफी, आपके दिमाग को खोल देगा, यहाँ मैं आपको भौतिक जगत की बातें नहीं बताने जा रहा हूँ, ठीक ना, आपको मैं आज्धात्मिक जगत की यहाँ बुक और ले जाएगी, देखिए, इंपोर्टेंट लोगों को मैं नाम दिखा देता हूँ, ओसो का हिंदी साहिती, उपनिसद, उसके बाद क्रिष्ण, जो स्री क्रिष्ण थे हैं, उसके बाद महावीर, कहां कहां से यह बाते की हैं, बुद्ध, आश्टा का चारिय, अलोस्त, इतने जो, जितने भी यहाँ पे बाते कर रहा हूँ, सभी को यहाँ पे भूक में समलित किया गया है, उसके बाद कबीर जी के बाते हैं, उसके बाद मीरा की बाते हैं, मीरा, क्रिष्ण प्रेमी मीरा, उसके बाद सांडिल की बाते हैं, पल्टू की बाते हैं, पल्टू को आप जानते ही होंगे, और सो जी अक्सर पल्टू को नाम लिया करते हैं, उसके बाद जग जीवन की बाते हैं, दरिया की बाते हैं, सुन्दर दास की बाते हैं, धरम दास की बाते हैं, दादू की बाते हैं, जितने भी महान महान लोग हुए उन सभी की बातों को यहां पर बैक्ख्या में बताया गया है, उनके बातों को अच्छे इच्छी गुनों क बताया गया है अच्छे अच्छे गुनों को लिया गया है तो एक सामाइन विवाद में जो वातिक जीवन को और ध्यात्मिक जीवन के बारे में कुछ नोलज नहीं रखता उसे तो यहाँ भुक हवा में उड़ जाएगी लेकिन जो वेक्ती अच्छी रूप से जानना चाहता जीवन को ठीक ना उसके बाद उन्हें लगेगा कि वाकई में दिस इस वोग या एक रियल वोग है ठीक ना तो फिर मिलेंगे देखें यहाँ पर अंतिम वचन कुछ जलके दिखाएगे हैं और सो की वेब साइड में आप जाके चेप कर सकते हैं तो मिलते हैं फिर तब तक क का ख्याल रखेगा और इस मानव जीवन का एक सही उचीत उपयोग करें यही मेरा उद्देश है और जितने भी मेरे पास ज्यान होगा उन्स सभी का मैं जन सेवा और जन लोगों को जागरूप करने के लिए लगा सकूँ यही मेरा मुच्छ उद्देश है जब तक जीवन ह और जीवन का अंतिमुद्देश क्या है आदमी को मालूम होना चाहिए मोक्ष क्या है ठिक ना प्रग्या क्या है ज्यान क्या है वो सबी बात इस बुक में आपको अच्छी तरह से समझा दिया जाएगा फिर मिलेंगे एक नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई सेर कीजिएगा अगर आपको पसंद आये तो